हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम Neural control and coordination chapter के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। यहाँ पे हमने ऐसे क्वेश्चन लिए हैं जो कि NEET के एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं और इस साल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको ये सभी क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी है। और इसी तरह से धीरे-धीरे हम आपकी कंप्लीट बायोलॉजी कवर करा देंगे, जिससे आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। और आपको इन्फॉर्म कर दें कि आज Unacademy पर हम दो स्पेशल क्लास लेने वाले हैं जिसमें हम बायोलॉजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, साथ में हम आपके साथ कुछ ट्रिक्स भी शेयर करेंगे। तो हमारी पहली क्लास शाम को साढ़े चार बजे होगी और दूसरी क्लास हमारी पाँच बज के चालीस मिनट पे होगी। इन दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप इन्हें अभी से ज्वाइन कर सकते हैं।
तो हम स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, the controlling centre of autonomic nervous system is, यानी कि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को कौन कंट्रोल करता है। तो ऑप्शन है हाइपोथैलेमस, स्पाइनल कॉर्ड, सेरिबेलम या फिर पोन्स। तो देखिए हमारा नर्वस सिस्टम तीन तरह का होता है, सीएनएस यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम जिसमें कि हमारा ब्रेन होता है, हमारा ब्रेन होता है प्लस हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है, स्पाइनल कॉर्ड होती है। Then PNS यानी कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसमें कि हमारे cranial, cranial and spinal nerves होती हैं, हमारी सभी क्रेनियल एंड स्पाइनल नर्व्स होती हैं। एंड लास्ट होता है एएनएस यानी कि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, तो इसे हम sympathetic, sympathetic and parasympathetic nervous system भी कहते हैं। और इसे हमारा हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है, इसे हमारा हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है। इसके द्वारा ही हमारी हंगर, थ्रस्ट, स्वेट, स्लीप ये सभी विसरल एक्टिविटीज कंट्रोल होती है। तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा यहाँ पे A, hypothalamus. Hypothalamus autonomic nervous system को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप बाइपोलर न्यूरॉन हैज, एक बाइपोलर न्यूरॉन में होते हैं। तो देखिए न्यूरॉन कई तरह के होते हैं, जैसे कि नॉन पोलर, नॉन पोलर जिसमें कि कोई डिफरेंस नहीं होता, इनमें डेंड्रोन एंड एक्सोन में कोई डिफरेंस नहीं होता, no difference. Then unipolar, unipolar तो इनमें कोई डेंड्रोन नहीं पाया जाता, नो डेंड्रोन, ओनली एक्सोन, इनमें केवल एक्सोन होता है। एंड बाइपोलर, बाइपोलर तो बाइपोलर में एक डेंड्रोन एंड एक एक्सोन होता है। इसका एग्जाम्पल है रेटिना ऑफ आई। तो यहां से पूछा है बाइपोलर न्यूरॉन, इसलिए हमारा आंसर होगा यहाँ पे C, one dendrite and one axon. इसका एग्जाम्पल है retina of eye. Next question, during conduction of nerve impulse, nerve impulse के कंडक्शन के समय क्या होता है? तो देखिए हमारे एक्सोप्लाज्म में, एक्सोप्लाज्म में नर्व कंडक्शन के समय सोडियम आयन, एक्सोप्लाज्म के अंदर मूव करता है और यहाँ से पोटेशियम आयन बाहर की तरफ मूव करता है। तो यहाँ पे ऑप्शंस हैं sodium ion moves into axoplasm, तो इसका पहला ही ऑप्शन सही है। नर्व इंपल्स के कंडक्शन के समय सोडियम आयन एक्सोप्लाज्म के अंदर मूव करता है। Next question, action potential of nerve cell is, nerve cell का एक्शन पोटेंशियल कितना होता है? देखिए पोटेंशियल दो तरह के होता है, रेस्टिंग एंड एक्शन। ये दोनों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो रेस्टिंग होता है minus seventy M V and action होता है प्लस थर्टी एम वी। तो यहाँ हमसे पूछा है एक्शन, इसलिए हमारा आंसर होगा D plus thirty M V. Which of the following ion are required for nerve conduction? तो नर्व कंडक्शन के लिए इनमें से कौन से आयन की जरूरत होती है? तो इसका सही आंसर होगा A, calcium, sodium and potassium. इन तीनों आयन की जरूरत नर्व कंडक्शन के समय होती है। Next question, the cerebral cortex is, cerebral cortex होता है। तो देखिए हमारे ब्रेन में मेनली तीन रीजन होता है। पहला cerebrum, second cerebellum and third brain stem. Brain stem. तो इनमें से हमारे सेरेब्रम में दो पार्ट होता है, आउटर एंड इनर, जिनमें से इसके आउटर पार्ट को कोर्टेक्स कहता है, आउटर पार्ट को कोर्टेक्स कहता है, जबकि इसके इनर पार्ट को मेडुला कहता है, मेडुला कहता है। तो इसका आउटर पार्ट ग्रे मैटर का बना होता है, यानी कि इसमें ग्रे मैटर पाया जाता है, जबकि इसकी इनर लेयर में वाइट मैटर पाया जाता है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे C, the outer layer of cerebrum called grey matter. The secretion of gastric juice is controlled by, gastric juice के सिक्रेशन को कौन कंट्रोल करता है? सेरिबेलम, एएनएस, सेरिब्रम या फिर मेडुला? तो इसका सही आंसर है डी, मेडुला। तो देखिए मेडुला ओब्लंगाटा ब्रेन स्टेम का पार्ट है। यह हमारी फिजिकल एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, जैसे कि respiration, circulation, blood pressure, peristalsis, swallowing, coughing. तो इसलिए इसका सही आंसर है D, medulla. Centre of sense of smell is, sense of smell का सेंटर कहाँ होता है? सेरिबेलम, ओल्फैक्टरी लोब, पोन्स या फिर मिड ब्रेन? तो इसका सही आंसर है बी, ओल्फैक्टरी लोब्स में सेंस ऑफ स्मेल का सेंटर होता है। Next question, part of mammalian brain controlling muscular coordination is, mammalian brain का कौन सा पार्ट मस्कुलर coordination को कंट्रोल करता है? तो इसका सही आंसर है डी, सेरिबेलम। तो देखिए सेरिबेलम को सेकंड लार्जेस्ट पार्ट ऑफ ब्रेन माना जाता है और ये centre of control and coordination होता है और ये हमारे बॉडी के पोस्चर को मेंटेन करता है। Part of brain responsible for hearing is, brain का कौन सा पार्ट हियरिंग के लिए यानी कि सुनने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है? तो इसका सही आंसर है बी, सेरेब्रम। तो देखिए सेरेब्रम के चार पार्ट होता है, frontal, parietal, temporal and occipital, जिनमें से इसके टेम्पोरल पार्ट में दो लोब्स होता है या दो एरिया होता है, auditory area and olfactory area. तो इसका ऑडिटरी एरिया सुनने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है यानी कि हियरिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, जबकि इसका ओल्फैक्टरी एरिया स्मेल के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसलिए हमारा सही आंसर यहाँ पे B, cerebrum. Next question, which of the following is thin middle layer of cranial meninges? Dura mater, arachnoid, pia mater या फिर ऑप्टिक नर्व। तो देखिए हमारे ब्रेन में तीन मेनिंजेस पाई जाती है, जिसके लिए ट्रिक है डैप, डी ए पी डैप। तो यहाँ पर डी फोर है dura mater, A for arachnoid and P for pia mater. तो ड्यूरामेटर सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है जो कि प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाती है। इसके बाद एरेक्नॉइड, तो ये मिडल लेयर होती है और थिन लेयर होती है, एंड सबसे अंदर की लेयर होती है पायामीटर जो कि हाईली वैस्कुलर होती है। तो यहाँ हमसे पूछा है थिन मिडल लेयर, हमारा आंसर होगा B, arachnoid. Next question, the thin out portion of retina where only cones are densely packed is called. Retina का वह पोर्शन जहां पर केवल कोन्स पाया जाता है, blind spot, corpus luteum, macula lutea या फिर फोबिया। तो देखिए लेंस के अपोजिट पोल पर एक स्मॉल येलोइश एरिया होता है जिसे मैकुला लूटिया कहते हैं, और इसके सेंटर में फोबिया सेंट्रलिस पाया जाता है जिसमें केवल कोन्स होता है। तो मान लीजिए ये आपकी आई है, तो इस जगह यहाँ पर लेंस होता है एंड लेंस के अपोजिट पोल पर इस जगह मैकुला लूटिया पाया जाता है, मैकुला लूटिया, और इसी में एक फोबिया सेंट्रलिस होता है जिसमें कि केवल कोन्स पाया जाता है। इसलिए हमारा आंसर होगा यहाँ पे डी, फोबिया। इसका पूरा नाम है फोबिया सेंट्रलिस, सेंट्रलिस। इसके बाद the amount of light that falls off retina is regulated by, यानी कि रेटिना पर जो लाइट गिरती है उसे कौन कंट्रोल करता है? लेंस, कॉर्निया, आयरिस या फिर सिलरी मसल्स। तो इसका सही आंसर है सी, आयरिस। और ये रेस्पॉन्सिबल है आई कलर के लिए, आई कलर के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है। इसके बाद space between cornea and lens is called. Cornea and lens के बीच में पाए जाने वाले स्पेस को क्या कहते हैं? तो देखिए आई में यहाँ पे होता है कॉर्निया, ये है कॉर्निया, एंड इस जगह होता है बीच में लेंस, ये हमारी क्या है? सस्पेंसरी लिगामेंट। तो इनके बीच में यहाँ पे होता है यह है लेंस। तो लेंस एंड कॉर्निया, इनके बीच में क्या पाया जाता है? इनके बीच में पाया जाता है एक्वस चैम्बर, एक्वस चैम्बर। तो इसलिए हमारा सही आंसर है यहाँ पे ए, एक्वस चैम्बर। कॉर्निया और लेंस के बीच में जो स्पेस पाया जाता है उसे हम कहते हैं aqueous chamber. Next question, which of the following is devoid of blood supply? इनमें से किसमें ब्लड सप्लाई नहीं पाई जाती? रेटिना, कोरोइड, कॉर्निया या फिर स्क्लेरॉइड? और इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है।